हाय गाइस, आज हम आपको कैन का यूज़ बताते हैं। कैन का उपयोग कैसे किया जाता है इसके बारे में बताते हैं। कैन का उपयोग सभी पर्सन के साथ में किया जाता है और प्रेजेंट टेंस में किया जाता है। यानी कैन का उपयोग जो हम करते हैं अगर, तो सभी पर्सन में साथ में किया जाएगा और साथ में प्रेजेंट टेंस में किया जाएगा। और इसके यूज करने के कई सारे पॉइंट दिए गए हैं। सबसे पहला है पॉइंट टू एक्सप्रेस परमिशन। किसी को अनुमति देने के लिए अगर यूज कराते हैं तब वहाँ पर हम कैन का उपयोग करते हैं। जैसे आपका उपयोग यहाँ पे एग्जाम्पल दिया गया है, कैन यू गो नाउ. आप यहाँ पे किसी को परमिशन दे रहे हो कि तुम जा सकते हो। और दूसरा एग्जाम्पल दिया गया है, you can not touch flower. और यहाँ पे दूसरे एग्जाम्पल में भी आप किसी को परमिशन दे रहे हो कि आप किसी इस फ्लावर को छू नहीं सकते हो। और दूसरा पॉइंट दिया गया है यहाँ पे टू एक्सप्रेस एबिलिटी। किसी की योग्यता या क्षमता को प्रकट करने के लिए कैन का उपयोग करते हैं हम। जैसे और इसमें दूसरे वाले पॉइंट में या एबिलिटी को प्रदर्शित करने के लिए दूसरे एग्जाम्पल दिए गए हैं, जैसे कि ही कैन स्विम, आप जो है तो तैर सकते हो। इसमें उसकी एबिलिटी या योग्यता को बताई गई है कि कोई व्यक्ति जो है वो स्विमिंग कर सकता है। तो इसमें होगा, जैसे आपका एग्जाम्पल दिया गया है ही कैन स्विम, तो इसमें वो तैर सकता है। दूसरा एग्जाम्पल दिया गया है ही कैन स्पीक संस्कृत, इसमें उसकी योग्यता बताई गई है कि वो हिंदी इंग्लिश के साथ साथ संस्कृत लैंग्वेज भी बोल सकता है। और सारे यहाँ पे पॉइंट दिए गए हैं। यहाँ पे तीसरा पॉइंट दिया गया है टू एक्सप्रेस अ पॉसिबिलिटी, किसी की संभावना को व्यक्त करने के लिए भी हम कैन का उपयोग करवा सकते हैं। यहाँ पे उसका एग्जाम्पल दिया गया है पॉसिबिलिटी बताने के लिए कि एनीबॉडी कैन मेक मिस्टेक, यानी हर एक व्यक्ति जो है तो गलतियाँ हो सकती हैं या हर एक व्यक्ति से गलतियाँ हो सकती है। इसमें उसकी संभावनाओं को बताया गया है। इसमें और दूसरा एग्जाम्पल दिया गया है accident can happen to anyone, यानी एक्सीडेंट या दुर्घटना किसी से भी हो सकती है। यहाँ भी एक संभावना को ही बताया गया है। और चौथा पॉइंट दिया गया है कांट हेल्प। कांट हेल्प जो है तो एक ऑडम होता है जिसका अर्थ होता है कांट अवॉइड या जिसको टाला नहीं जा सकता है। ऐसी घटनाएँ जिनको टाला नहीं जा सकता है उनको भी प्रेजेंट करने के लिए हम कैन का उपयोग करते हैं। जैसे इसका एग्जाम्पल दिया गया है she has bad cold, she can't help sneezing. यहाँ पे बताया गया है कि उसे बहुत सर्दी है, वह अपनी छींक को नहीं रोक सकता है। ये एक नेचुरल होता है जिसमें अगर किसी को सर्दी हो जाती है तो अपनी छींक को नहीं रोक सकता है। तो इसमें यही बताया गया है कि अगर कोई संभावना ऐसी हो गई है जिसको हम रोक नहीं पाते हैं तो उसमें हम जो है तो कांट वर्ड का यूज करते हैं। और दूसरा दिया गया है एग्जाम्पल इसका, the inspector can't help laughing Laughing the clown, seeing laughing the clown. और इसमें जो है तो बताया गया है कि जो इंस्पेक्टर है जोकर को देखकर जो दर्शक हैं वो जो है तो अपनी हंसियों को रोक नहीं सकते हैं। इस तरह से हम जो है तो सभी can के यूज पढ़ सकते हैं और इनको समझ सकते हैं। धन्यवाद।